आज हम आपके लिए लाए हैं मुरमुरे से बना बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसे कर्नाटका में susla और मराठा में सुशीला कहा जाता है। हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए मुरमुरे का ये टेस्टी नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने तीन कप जितना मुरमुरा लिया है, माप में ये पचास ग्राम जितना है। इसे सबसे पहले हमें धो लेना है, तो उसके लिए हम मुरमुरे को एक बड़े बॉल में ले लेंगे और उसके बाद उसमें पानी डालकर इसे हल्के हाथों से या फिर चम्मच से हिलाते हुए धो लेंगे। इसे हमें सोख करके नहीं रखना है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो मुरमुरे को मैंने अब धो लिया है, इसे हम एक स्ट्रेनर में डालकर छान लेंगे और साइड पर रख देंगे। यहाँ मैंने कुछ वेजिटेबल्स को कट करके रखा है, तो तीन हरी मिर्च, थोड़े से कड़ी पत्ते, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चौथाई कप जितना कैबेज और एक बड़े साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ, एक मीडियम साइज़ के आलू को भी मैंने इस तरह से एकदम छोटे टुकड़े में काट के रखा है। फिर दो बड़े चम्मच जितने मूंगफली के दाने, मूंगफली के दाने आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल गरम हो जाए उसके बाद आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच वाइट तिल, एक चौथाई चम्मच से कम हींग, थोड़े से कड़ी पत्ते और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तीखा आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। अब गैस का फ्लेम हम एकदम स्लो कर देंगे और इन सभी चीज़ों को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। उसके बाद हमने जो कच्चा आलू कट करके रखा है उसे हम इसमें डाल देंगे। आप इसमें बॉईल किए हुए आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन कच्चे आलू का टेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर थोड़ा सा नमक डालेंगे, जितना हमने आलू डाला है उसके हिसाब से। फिर इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। आलू पकाते समय इसमें नमक डालने से ये खाते समय फीके नहीं लगते। अब ढककर हम एकदम स्लो फ्लेम पर आलू को एक से दो मिनट तक पकाएँगे, जब तक कि आलू अच्छी तरह से पक ना जाए। थोड़ी देर के बाद हम खोलकर चेक कर लेंगे कि आलू पक गए हैं या नहीं। आलू अब अच्छी तरह से पक गए हैं। फिर मूंगफली के दाने डाल देंगे। इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। आप चाहें तो रोस्ट किए हुए सींगदाने को क्रश करके भी इसमें डाल सकते हैं। फिर आधा चम्मच जितना हम इसमें सौंफ डालेंगे। सौंफ से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। मूंगफली के दाने अब क्रिस्पी हो चुके हैं। फिर हम इसमें डालेंगे लंबा कटा हुआ पत्ता गोभी। पत्ता गोभी की जगह आप बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं। तो इस समय आप प्याज को डालकर हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लें। पत्ता गोभी को हम तब तक पकाएँगे जब तक ये हल्की सी नरम ना हो जाए।
अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। पत्ता गोभी अब हल्की सी नरम हो गई है, इसमें हम टमाटर डाल देंगे। आप अपनी पसंद के और भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, मटर, गाजर। टमाटर डालने के बाद इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। फिर आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच चीनी, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। murmura upma में बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डाला जाता, ये एकदम कम मसाले में बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। अब ढककर हम इसे जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए तब तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम ही रखेंगे। थोड़ी देर के बाद अब टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, इसे हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब हमने जो मुरमुरा धोकर रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। मुरमुरे का ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है, क्योंकि इसे बनाने में बहुत ही कम तेल का यूज़ होता है। मुरमुरे को मैंने वेजिटेबल्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए और रहने देंगे। थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे। अब हमारा murmura upma बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, टेस्टी और हेल्दी murmura upma बनकर तैयार है। ये murmura upma बहुत ही कम समय में, कम तेल में और झटपट से बनने वाला हल्का फुल्का नाश्ता है। इसे आप सुबह के ब्रेकफास्ट में या शाम को चाय के साथ कभी भी बनाकर खा सकते हैं। ये खाने में एकदम लाइट होता है। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। छोटे बड़े सभी इसे खाकर बहुत ही खुश हो जाएंगे। ऊपर से गार्निशिंग के लिए हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें, जिससे मेरे नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।